लैंडिंग के अंतिम चरण में पहुंचा chandrayaan 3। वर्टिकल लैंडिंग का प्रोसेस हुआ स्टार्ट। ISRO ने chandrayaan 3 के सबसे अहम तीन इंजनों को किया चालू। chandrayaan 3 के सारे सेंसर्स हुए ऑन। यह सब हम आपको बताएंगे इस वीडियो के अंत तक। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपसे अनुरोध करते हैं कि अगर आप एक सच्चे देशभक्त हैं और चाहते हैं कि chandrayaan 3 mission सक्सेसफुल हो, तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में जय हिंद ज़रूर लिखें। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, chandrayaan 3 को लेकर इस वक्त की सबसे बड़ी और बिग ब्रेकिंग न्यूज़ निकलकर सामने आ रही है। दोस्तों, आप सुनेंगे तो खुशी से झूम उठेंगे। जश्न मनाने का समय आ गया है। ISRO ने chandrayaan 3 को लेकर जो खबर दी है, उस पर हर भारतीय को गर्व होगा। chandrayaan 3 के जिस पड़ाव को लेकर इतने दिनों से पूरी दुनिया इंतजार कर रही थी, अब सभी के इंतजार की घड़ी खत्म हुई। ISRO ने अभी-अभी गुड न्यूज़ दी है। साथ ही साथ चंद्रयान को लेकर नासा के वैज्ञानिकों ने भी ऐसी बात कही है जिसको सुनने के बाद हर कोई chandrayaan 3 पर गर्व कर रहा है। दोस्तों, रूस ने भी ISRO को बधाई दी है। रूस का कहना है कि ISRO ने तो इतिहास ही रच दिया है। हमारे लूना 25 से पहले chandrayaan 3 चांद को छूने जा रहा है। हमें ISRO की मेहनत और chandrayaan 3 की टेक्नोलॉजी पर गर्व हो रहा है। काश ISRO जैसे वैज्ञानिक हमारे Space Agency में भी होते तो हम भी chandrayaan 3 जैसा ही चांद फतेह कर लेते। ISRO की हर जगह तारीफ हो रही है क्योंकि ISRO ने बहुत बड़ा काम करके दिखाया है और ISRO ने जो कारनामा करके दिखाया है ये काबिले तारीफ भी है। आपको बता दें कि chandrayaan 3 ने चांद के सारे पड़ाव को बड़ी आसानी से पार कर लिया है। अब chandrayaan 3 चांद की सतह से केवल 144 किलोमीटर ही दूर है, यानी चांद के बेहद करीब पहुंच गया है। chandrayaan 3 के इस जगह पर पहुंचते ही ISRO के वैज्ञानिकों ने बहुत बड़ा काम कर दिया है, जिसको सुनने के बाद पूरी दुनिया में खलबली मच गई है। आपको बता दें कि ISRO के वैज्ञानिकों ने chandrayaan 3 का लैंडिंग प्रोसीजर पूरी तरह से शुरू कर दिया है। इस बात को लेकर ISRO के वैज्ञानिकों में भी बहुत बड़ी खुशी देखी जा रही है। ISRO के वैज्ञानिक बहुत खुश हैं क्योंकि दोस्तों, उनकी 4 साल की मेहनत का ये नतीजा है, जिसे ISRO ने 4 साल की कड़ी मेहनत और लगन से पूरा किया है। और आज वो वक्त आ गया है जब chandrayaan 3 भारत का भविष्य लिखने जा रहा है। ISRO का नाम इतिहास के पन्नों में सुनहरे अक्षरों से लिखने जा रहा है। भारत का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने जा रहा है। दोस्तों, अब भारत का chandrayaan 3 चांद की जमीन से 144 किलोमीटर ही दूर रह गया है।
अब सवाल यह उठता है कि आगे ISRO क्या करने वाला है? chandrayaan 3 की लैंडिंग कब होगी? chandrayaan 3 की लैंडिंग कैसे कराई जाएगी? आखिर इतने मुश्किल भरे रास्ते को इसरो chandrayaan 3 को आसानी से कैसे चांद की ज़मीन पर उतार पाएगा? क्योंकि chandrayaan 3 चांद के बेहद करीब पहुंच गया है। ISRO क्या-क्या प्रोसीजर अपनाने वाला है, क्या-क्या उसकी प्लानिंग है, सारी डिटेल हम इस वीडियो के माध्यम से आपको देंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि हमारा chandrayaan 3 जैसे ही चांद की ज़मीन से 144 किलोमीटर दूर पहुंचा, वैसे ही ISRO वैज्ञानिक पूरी तरह से चौकन्ने हो गए। फटाफट ISRO चीफ ने जिन वैज्ञानिकों को chandrayaan 3 की देखरेख, chandrayaan 3 की ट्रैकिंग सिस्टम, यहाँ तक कि chandrayaan 3 के जो इंजन हैं, जो सेंसर हैं, उनको ऑन करने का जिन वैज्ञानिकों को जिम्मेदारी दी थी, उनको आनन फानन में ISRO चीफ ने फिर से ऑर्डर दे दिया है कि अब वक्त आ गया है, अब आप लोग चौकन्ने हो जाइए, पूरी एनर्जी के साथ जुट जाइए, क्योंकि chandrayaan 3 उस जगह पहुंच गया है जहां से लैंडिंग प्रोसीजर शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों, तुरंत ISRO की टीम चौकन्नी हो गई और उन्होंने chandrayaan 3 का तीन इंजन ऑन कर दिया। ये तीन इंजन काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, इनको फाइनल स्टेज के लिए रखा गया था। अभी तक इन इंजनों को ऑन नहीं किया गया था। इन इंजनों का काम ये था कि जब लैंडिंग प्रोसीजर शुरू हो तब ऑन किया जाए, क्योंकि ये इंजन ही chandrayaan 3 के बैलेंस को बनाएंगे, उसकी स्पीड को कंट्रोल करेंगे ताकि chandrayaan 3 चांद के ज़मीन पर आसानी से उतर जाए। आपको बता दें कि chandrayaan 3 चांद के बेहद करीब पहुंच गया है, यानी 144 किलोमीटर ही दूर है। यहाँ से chandrayaan 3 का ग्रेविटेशनल फोर्स काफ़ी स्ट्रांग हो जाता है। जैसा कि आपको बता दें कि चांद का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो पृथ्वी के ग्रेविटेशनल फोर्स से छः गुना कम होता है, यानी पृथ्वी का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो ज़्यादा स्ट्रांग है और जो चांद का ग्रेविटेशनल फोर्स है वो कम स्ट्रांग है। इसलिए कोई भारी ऑब्जेक्ट अगर डायरेक्टली वर्टिकल डायरेक्शन में चांद की ओर मूव करती हुई अगर आ रही है तो उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि यहाँ पर फ्रिक्शन काम नहीं करता है। इसलिए उसकी स्पीड को कंट्रोल करना बहुत बड़ा टास्क है। यही कारण है कि बहुत से ऐसे देश की स्पेस एजेंसियां जो अपने स्पेसक्राफ्ट को चांद की ज़मीन पर वर्टिकली लैंड नहीं कराती हैं, क्योंकि यहाँ पर रिस्क बढ़ जाता है।
अब आपके मन में यह सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ISRO ऐसा क्यों कर रहा है? ISRO को भी हॉरिजॉन्टल लैंडिंग करवाना चाहिए था। तो दोस्तों, इसके पीछे का कारण ये है कि इसरो chandrayaan 3 को जल्दी चांद की ज़मीन पर पहुंचाना चाहता है, क्योंकि उसके पीछे लूना 25 लगा हुआ है। अगर ISRO ने थोड़ा सा भी देर किया तो लूना 25 chandrayaan 3 से पहले चांद पर पहुंच जाएगा। इसलिए ISRO वैज्ञानिकों ने प्लान बनाया है कि हम chandrayaan 3 को वर्टिकल लैंड कराएंगे। और chandrayaan 3 के पास बेहद स्ट्रॉन्ग इंजन है, सेंसर्स हैं, रडार हैं, इसलिए किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। हम आसानी से chandrayaan 3 का वर्टिकल लैंडिंग करा लेंगे। इसलिए दोस्तों, ISRO के वैज्ञानिक इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि अब हम chandrayaan 3 का लैंडिंग प्रोसीजर ऑन कर देते हैं। वर्टिकल लैंडिंग प्रोसीजर में एक दिक्कत और आती है कि chandrayaan 3 के हर एंगल को कैप्चर नहीं किया जा सकता है। ISRO का जो ऑर्बिटर है, chandrayaan 2 का जो ऑर्बिटर है, वो chandrayaan 3 के हर एंगल को कैप्चर कर रहा है, उसकी तस्वीर खींच रहा है और ISRO को भेज रहा है। वहीं नासा भी लगा हुआ है। नासा के भी रेडियो टेलीस्कोप और उसके जो सैटेलाइट हैं, chandrayaan 3 पर लगातार नज़र बनाए हुए हैं। लेकिन जब वर्टिकल chandrayaan 3 की लैंडिंग कराई जाएगी तो दोस्तों, आगे का हिस्सा तो कैप्चर हो जाएगा, लेकिन चांद की तरफ जो एंगल होगा उस पर कैमरे की नज़र नहीं पड़ पाएगी। इसलिए ये हार्ड लैंडिंग मानी जा रही है। ISRO के वैज्ञानिकों को बहुत सावधानी बरतनी होगी। और एक तरफ नासा का यह भी कहना है कि ISRO चांद के उस पड़ाव पर पहुंच गया है जहां से अगर ISRO चाहे तो दो घंटे में chandrayaan 3 को चांद पर उतार सकता है। ISRO जो प्रोसेस अपना रहा है, इस प्रोसेस से चाहे तो फटाफट chandrayaan 3 को चांद की ज़मीन पर उतार सकता है। दोस्तों, वर्टिकल प्रोसेस से किसी भी स्पेसक्राफ्ट को चांद की ज़मीन पर उतारा जा सकता है। हॉरिजॉन्टल प्रोसेस में समय ज़्यादा लगता है, लेकिन रिस्क कम होता है, लेकिन वर्टिकल में रिस्क ज़्यादा होता है। लेकिन इस समय ISRO के पास कोई और चांस नहीं है, क्योंकि अब ISRO अपने प्लान बी पर चल रहा है। प्लान बी के तहत ही ये सारी चीज़ें की जा रही हैं। अब दोस्तों, ISRO के वैज्ञानिक नासा से मदद ले रहे हैं, क्योंकि नासा के बहुत सारे स्पेसक्राफ्ट अभी भी चांद की ज़मीन पर मौजूद हैं, जिंदा भी हैं। अब चांद की तरफ chandrayaan 3 का जो हिस्सा होगा उसको कैप्चर करने के लिए ISRO वैज्ञानिक नासा के स्पेसक्राफ्ट की मदद लेंगे।
उसके कैमरे की मदद लेंगे। उसी कैमरे की मदद से जैसे जैसे chandrayaan 3 चांद की तरफ वर्टिकल जाना शुरू करेगा, वैसे वैसे उसके हर एंगल को नासा के स्पेसक्राफ्ट कैप्चर करेंगे और सीधे नासा को ये डेटा भेजेंगे। उसके साथ ISRO नासा के कांटेक्ट में रहेगा और नासा उसे पल पल की जानकारी देता रहेगा। ऐसे करके chandrayaan 3 को चांद की ज़मीन पर आसानी से उतार लिया जाएगा। दोस्तों, chandrayaan 3 को सफल बनाने में ज़्यादातर देश लगे हुए हैं, क्योंकि उससे उन्हें भी बहुत कुछ जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों, अब हम इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं और जैसे जैसे हमें आगे जानकारी मिलती रहेगी, हम आप तक उस जानकारी को पहुंचाते रहेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।